हेलो दोस्तों, राधे राधे। मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सर्वपितृ अमावस्या कुछ ही दिन में आने वाली है, जो कि 14 अक्टूबर को है। तो इसी को लेकर आज हमारी वीडियो है और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमें सर्वपितृ अमावस्या पर कौन-कौन से उपाय करने चाहिए और हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हम जाने अनजाने में बहुत सी गलतियां कर देते हैं और हमें क्या-क्या उपाय करना चाहिए जिनसे हमारे पितृ हमें जाते हुए हमें आशीर्वाद प्रदान कर कर जाए। कई बार ऐसा होता है कि हमारे पितृ नाराज़ होकर जाते हैं, हम जाने अनजाने में इतनी गलती कर देते हैं कि हमारे पितृ जो होते हैं वो नाराज़ हो जाते हैं और वो प्रसन्न नहीं हो पाते हैं। तो आज इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे और इसी के बारे में हम जानेंगे कि हमें सर्वपितृ अमावस्या पर क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल कर देना ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस आप लोगों तक पहुंच जाए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सर्वपितृ अमावस्या तिथि को ही पितृपक्ष का समापन होता है। इस बार सर्वपितृ अमावस्या 14 अक्टूबर को है और इस दिन कुछ विशेष उपाय करने से पितरों को मोक्ष प्राप्त होता है। पितृपक्ष में सर्वपितृ अमावस्या का विशेष महत्व होता है। ये श्राद्ध पक्ष का अंतिम दिन होता है। इस दिन उन सभी पूर्वजों का श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु तिथि के बारे में पता ना हो। पितृपक्ष के दिनों में अगर आप अपने पितरों का श्राद्ध नहीं कर पाए हो तो उसके लिए भी सर्वपितृ अमावस्या का दिन उत्तम माना जाता है। इस बार सर्वपितृ अमावस्या 14 अक्टूबर को है। माना जाता है कि इस दिन कुछ खास उपाय करने से पितरों को मोक्ष प्राप्त होता है। तो आइए जान लेते हैं कि वो कौन से उपाय हैं जिनसे उपाय करने से हमारे पितृ देवता प्रसन्न होते हैं। सर्वपितृ अमावस्या के दिन सुबह स्नान करने के बाद गायत्री मंत्र का जाप करते हुए सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। माना जाता है कि इस दिन सूर्य देव को जल अर्पित करने से पितृ तृप्त होते हैं। दूसरा जो उपाय है, पीपल के पेड़ में पितरों का वास माना जाता है, इसलिए इस दिन पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाना चाहिए। शाम के समय यहाँ दीपक जलाना चाहिए। इस दिन काले तिल के साथ पितरों को जल अर्पित करने से उनकी कृपा मिलती है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन दूध, तिल, पुष्प, गंध मिश्रित जल से पितरों का तर्पण करना चाहिए। माना जाता है कि इस जल से तर्पण करने से पितरों की प्यास बुझती है। इस दिन गाय को हरा पालक खिलाना बहुत शुभ माना जाता है। इस उपाय को करने से गौ माता समेत देवी देवताओं, सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। साथ ही पितृ प्रसन्न होकर धन समृद्धि का आशीर्वाद भी देते हैं।
पितृपक्ष के पंद्रह दिन में तर्पण नहीं कर पाए हो तो सर्व पितृ अमावस्या के दिन पितरों का तर्पण कर आप उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। माना जाता है कि इस दिन तर्पण करने से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। पितृपक्ष में एक दान का भी बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। सर्व पितृ अमावस्या के दिन ब्राह्मण को भोजन कराने के बाद उन्हें दान देना चाहिए। इस दिन चांदी का दान करना सबसे उत्तम माना जाता है। इससे पितृ संतुष्ट होते हैं। सर्वपितृ अमावस्या के दिन शनिवार है और इस दिन आप काले तिल का भी दान कर सकते हैं। इस दिन तिल का दान करने से पितरों की नाराज़गी दूर होती है और वह आशीर्वाद भी देते हैं। पितरों की नाराज़गी दूर करने और पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए शनिवार को जल में काले तिल मिलाकर शनि देव के शिला रूप का अभिषेक करना चाहिए। इससे पितृदोष और शनि दोष से निजात मिलती है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन ब्राह्मण को घर बुलाकर उन्हें भोजन कराएं। इसके साथ ही गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को भी भोजन कराएं। पूर्वजों के नाम पर भोजन निकालें और किसी खुले स्थान या छत पर रख दें। धार्मिक मान्यता है कि ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और परिवार के सदस्यों पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। पितृपक्ष के दिन आप दान पुण्य के कार्य भी कर सकते हैं। सर्वपितृ अमावस्या के दिन दान पुण्य के कार्य भी किए जाते हैं। माना जाता है कि इस दिन पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है। इस दिन कपड़ा, अनाज, गाय का घी, चांदी और काले तिल का दान भी देना बहुत शुभ माना जाता है। सर्व पितृ अमावस्या के दिन आपको पशु पक्षियों के लिए भी भोजन जरूर निकालना चाहिए। श्राद्ध के लिए सात्विक भोजन ही तैयार करें। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद भी देते हैं। शास्त्रों में भी बताया गया है कि सर्वपितृ अमावस्या के दिन पितृगण धरती से देवलोक की ओर प्रस्थान करते हैं। मान्यता है कि इस दिन दान पुण्य के अलावा परोपकार के कार्य करने से भी पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इन कर्मों को करने के बाद हमारे जीवन में सुख समृद्धि बढ़ने लगती है और समस्याएं दूर होने लगती हैं। अगर आप अपने पितृ देवता को प्रसन्न नहीं कर पाए हैं तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन आप इन उपायों को कर सकते हैं और सर्वपितृ अमावस्या के दिन आप अपने पितरों का श्राद्ध कर्म भी कर सकते हैं। फिर देखना पितृ देवता हमें देवलोक जाते हुए कितना आशीर्वाद प्रदान करके जाते हैं और हमारा घर धन धान्य और खुशियों से भर जाता है। तो अगर आपने अभी पितृ देवता को प्रसन्न नहीं किया है तो इन छोटे छोटे उपाय से पितृ देवताओं को प्रसन्न कीजिए। तो आज की वीडियो में मैंने जो आपको छोटे छोटे उपाय हैं उनको आप सर्वपितृ अमावस्या के दिन ज़रूर कीजिए और पितरों का श्राद्ध भी ज़रूर कीजिए। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगर वीडियो मेरी आपको कोई भी बात अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और आप मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताइए कि आप मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।